हेलो फ्रेंड्स आपका हमारी यूट्यूब चनल आपका हल्गुरू में स्वागत है दोस्तो आज हम एक एसे मसाले के बारे में बात करने वाले हैं जो की हर गर में बहुती आसानी से मिल जाता है और यह मसाले के बहुत सारे फायदे होते हैं यहाँ पर हम मेथी के बारे में बात कर रहें दोस्तों मेथी के बहुत सारे फायदे हैं पर यहाँ पर हम मेथी किस तरीके से हमें वेट लोस करने में फायदा देने वाली है यह जानने वाले अगर मेथी को आप सही तरीके से लोगे और सही समय पर लोगे तो वह आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी वेट लोस कनने में मैं हूँ डॉक्टर भरत आपका हमारी यूटीब चनल आपका हेल्फ गुरू में स्वागत है सब्सक्राइब करें हमारी चनल को और यहाँ पर दिएगे बेल आइकन को जरूर दबाईए ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले तो दोस्तो इस वीडियो में हम जानने वाले कि किस तरीके से आपको मेथी को खाना है कौन से समय पर मेथी को आपको लेना है ताकि मेथी आपको वेट लोस करने में बहुती अच्छा रिजल्स दे पाए दोस्तों यहाँ पर हमें मेथी के दानों को दो तरीके से लेना है मेथी के दानों को भीगो कर ले सकते हैं या तो मेथी के दानों का हम चाय बना कर यूज कर सकते हैं तो पहले जान लेते हैं किस तरीके से आप मेथी के दानों को भीगो कर ले सकते हैं एक चम्मच मेथी के सीड्स को आपको रात को भीगो देना है फिर सुबह के टाइम यह दानों को तीन बाग में डिवाइड कर देना है इसमेंजे एक बाग को सुबह के टाइम ब्रेकफास से पहले दुसरे बाग को लंच के पहले और तीसरे बाग को डिनर के पहले बहुती आसानी होती है अभी जान लेते के किस तरीके से आपको मेथी के दानों से चाय बनानी है और हमें वेट लोस करने में इनका इस्तमाल करना है दोस्तों मेथी के दानों की चाय बनाने के लिए पहले मेथी के दानों को हमें भून लेना है अच्छी तरीके से फिर यह स्मीट के लिए रखना है और यहां पर हमारी मेथी के दानों में से मेथी की चाई तयार हो जाती है अभी यह चाई को भी हमें तीन समय लेना है breakfast, lunch, dinner के आधे गंटे पहले हमें ले लेना है बाद में हमें हमारा बोजन खाना है तो इस तरीके से लेने से भी हमारा weight loss बहुती अच्छी तरीके से हो सकता है तो यहां पर आप या तो चाय बना कर या तो मेथी के दानों को भीगो कर ले सकते हो दोरों तरीके में आपको weight loss में अच्छा results मिलेगा दोस्तों अभी जान लेते किस तरीके से मेथी हमारा वेट लोस करती है दोस्तों मेथी खाने से हमारी भूख बहुती अच्छी तरीके से खूल जाती है मेथी हमारा पाचन सक्ती भी बहुती अच्छी तरीके से बढ़ा देती है इसलिए खोराक अच्छी तरीके से बच जाता है हमारा सरी में वायू नहीं बन पाता है मेथी के दानों में फाइबर की मात्रा बहुती ज्यादा होती है इसलिए खोराक में से जो फेट का आउस्वोसन होना चाहिए वह नहीं हो पाता है इसलिए हमारे सरी में कोलस्टोल की मात्रा भी कम होती है और हमारे सरी की चर्बी कम होने लगती है दोस्तों मेथी खाने से हमारे सरी की सभी चैनल खूल जाती है इसलिए पोसक तक्तों का फ्लो भी अच्छी तरीके से चलने लगता है शरीर को पोशन भी मिल जाता है और हमारा weight loss भी होने लगता है दोस्तों यहां सभी फायदों की वज़े से ही मेथी हमें weight loss करने में फायदा देती है दोस्तों आशा रखता हो कि आपको हमारी इंफोर्मेशन अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो यह वीडियो को like जरू करिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक share करिए ताकि सभी को फायदा मिल पाए ऐसी अच्छी इंफोर्मेशन के लिए आप हमारी चैनल को subscribe भी कर सकते हो Thank you for watching